देवी और सच्जिनों यह सत्य घटना है मैहर में विराजमान शार्दा देवी के परमभक्त आलह की जिनकी धर्म पत्नी रानी मचला का हरण करवाया पत्री गड़ के राजा जौला सिंग ने दिल्चस्प बात यह है कि रानी मचला का हरण देवी की सहायता से हुआ और इस कारे में सहायता करने वाली देवी कोई और नहीं आलह की कुल देवी माँ भवानी ही थी आश्चरी की बात तो यह है कि जगत जननी माभवानी ने ऐसा क्यों किया इसका उत्तर दर्शकों को सोचने पर मजबूर कर देता है आलहा तुम्हारे सेनिकों को पत्थर बनाने वाली और मचला का हरन कराने वाली देवी कोई और नहीं मैं ही हूँ क्या ऐसी क्या मजबूरी थी माँ जो आपने एक बेटे को उसकी माँ से अलग कर दिया जिसे हमरता का वरदान दिया उसे ही जीते जी मर जाने को मजबूर कर दिया बताईए माँ बताईए बहराल रानी मचला की खोज आलह के गुप्तचर भी नहीं कर सके लेकिन मनुश्यों की तरह बोलने वाले गिद्ध और गिद्धनी रानी मचला का पता लगा ही लेते हैं हाई राम ये तो मेरे गिद्ध और गिद्धनी है मचला तू यहाँ गिद्ध बाबा आप यहाँ युद्ध में दुष्मनों को पचाडने वाले घोड़ा पचाड पहलवानों उधो समय आ गया है अलहा उदला और उनकी तमाम सेना पर गाज बनकर ऐसा गिरो ऐसा रहूं दो कि दुष्मनों के मट की पलीद हो जाए पेटा नूर देनोट शमय आ गया तुझे अपनी पीरता दिखाने का जब इसके चवाड खेच ले और बेटा नूर देन इस पहलवान की वो धुनाई करना कि इसकी बोलती हमेशा के लिए बंद हो जाए रानी मचला को ज्वाला सिंग के कैद से मुक्त कराने के लिए जब आला के योद्धाओं ने युद्ध करना प्रारंब किया तो मा भवानी ने अपनी जादूई शक्ति से आला के सेनिकों को पत्धर बनाना शुरू कर दिया जिपाहियों पीछे अटो हमारी सेना को कोई देवी पत्धर बना रही है कि उसको जहां जगे मिले भागो अज़े पत्धर बना रही है अरे भागो जाद बचानी है तो भागो जब तक डेवी मेरी सहायता करती रहेगी कोई माई का लाल मुझे छू नहीं सकता हराना तो बहुत दूर के बात है और जब तक मैं चाहूंगा देवी मेरी सहायता करती रहेगी क्योंकि ज्वाला सिंग नाम है मेरा पत्थरी गढ़ करा जा ज्वाला से पत्थर बन गया ताला सैयद घोड़ा भाग गया हिन आए हल चल मच गई सब पोजों में सब तल केड़ी बिरी हो जाए काल बरन हो गई है देवी सब को पत्थर रही बनाए मानाओ हो तो लड़े सामने देवी से कोई लड़ ना पाए जो कोई भागा रण भूमी से अपनी ले गया जान बचाए जो कोई फसा है रण केतों में अपनी देदी जान गवाए आलहा भागे उदल भागे संग में भगा इदल सी राए ना जाने आगे क्या होगा समझ किसी के आता नाए गधे की तरह रेखने वाले भैरों सिंग तुझे अपनी साकत पे बहुत धमन धेला तो मत से मुकाबला कर शार्दा भवानी की महिमा का बखान देवता भी नहीं कर सके हम मनुष्य तो उनके हाथ की मात्र कठ पुतली है मा जैसा चाहती है न चाहती है वहां मा भवानी ने आला को अमर्ता का वरदान दिया तो यहां मा आला के बेटे इंदल की बली लेना चाहती है देरी मत करो उदल कहीं ऐसा ना हो जो आला सिंग यहां आ जाए और मैं तुम्हारी कोई साहता ना कर सकूँ चाचा आपका उतरा हुआ चहरा देखकर लगता तो नहीं कि आप किसी वीर पुरुस की संतान हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि आपकी मा कहीं और जाके मा अपने भक्तों की कैसे परिक्षा लेती हैं और फिर कैसे मन चाहा वर्दान दे देती हैं यह प्रसंग देखने योग्य है नटराज कैसिट के विनए वर्मा ने इस अद्भुत सत्य घठना को इतनी सरलता और रोचक तरीके से प्रस्तुत किया है कि देखने वालों का समय कितनी जल्दी वितीत हो जाता है पता ही नहीं चलता आईए आप भी देखिए नटराज एलेक्टोनिक्स बरही दोरा प्रस्तुत मचला हरन का भाग एक, दो, तीन, चार, पांच, और भाग छे प्रस्तूत मैं जाता है रहा है प्रस्तुत मचला है, रहा है रहा है कर दो को कि रहां दो का दो और कर रहां। सदाभवानी दाहिनी गोरी पुत्र गनेश पाँच देव रख्छा करें ब्रह्म्हा विषिनु महेशे चकवा बोलू गया सागर मैं बोला हंस समंदर पार बोली मचला सीस महल में आला मंदलीक की नार हाथ जोड कर मचला बोली में सासों की लें उबलाए जब से आई गड़ महवे में मैंने कुछ देखा है नाई लगा महीना अब सावन का और सब पूल रही फोल आई आज हर आली है महवे में और है तीजों काते भाग सेर करा दे मुझे बाग की बाग नो लखा दे दिखला आई बाग नो लखे की सेरों में मेरा जूला दे डलो आई मुझे जूला दे तुम बगिया में तेरा गुन भूलूंगी ना आई इतनी सुन कर ते बला बोली में दुलहन की लें उबलाई एसी बातों को मत बोलो क्यों तेरी मत मारी करतार घर के बाहर नहीं जाती है तिरिया पट बंदनी नार ना डर है तुझ खो बालम का ना कुछ इचत की परवाई बेहाया हो गई रागो मच्च की तुझ को सरम आबती नार भरी जवानी कुछ ना सूझे तुझे इसक ने लिया दवाई चुटिया पकड़ी क्यों हो नीने क्यों जम चड़े भोजों पर आए कियों जम चड़े भोजों पर आए इधर है दुस्मन संबल वाला नोलत घोडा कई हजार उधर है दुस्मन बसे कणंगा राजा माणों का सरदार उधर बुदुस्मन ज्वाला सिंग है राजा पतरी गण का राए चारों तरफ बसे हैं दुस्मन अपना कोई समी पीना आए धोका गुजर जाए बगिया में कुछ नहीं रहे हमारी बात ये मसहूर जगत में हो जाए मचला भगी किसी के साथ नेक काम को देर लगे है बदनामी जल्दी हो जाए तुझे बाब ली कर दिना रायन क्यों तेरी अकल गई बोराए बात बिगड़ जाए गड़ महोवे की फिर मरजाद बंदेगी ना आए बामन गड़ की जो जो धर है सारी मिले खाक में जाए एक जूले की क्या गिंती है दोहरे जूले दून डलवाए नाम नले तू बहाँ जाने का में दुलहन की लेऊ बलाए चंदन मंगवाले महलों में और हिंडो लेले डलवाए बोला सहेली सहर अपने की अपना लेते भार कराए इतनी सुनकर मचला जल गई जियों बारूद आग लग जाए सुरकी छाए गई चहरे पर गुस्सा भरा बदन में जाए सेर दहाडे जियों जंगल में भौके नाग बामी में जाए बिजली चमके जियों अंबर में बादल गरज गरज रह जाए यह गत हो रही रानी मचला की अब कुछ रहाठे का ना ना आए मारी दोहत्तर जब छाती में जैसे कला कहू तर खाए भार नो लगे की लड़ तूपी हीरा गरदन का ढग जाए हिसक के बाजू भुज डंडों से भो चुडियों पर पहुँचे जाए आसू निकल पड़े रानी के मोह से बात निकलती नाए खिलकी बंद गई रानी मचला की आसू गिरे धरन पर जाए सासो सासो को ललकारा अब तुम सुन लो कान लगाए किसमत पूट गई मचला की जो महोवे में ब्याही आए लगा महीना अब सावन का और हर्याली पूली आए सारी तिरियां गड़ महोवे की अपनी ती जो रही मनाए खोन सोंग महलों में पड़ गया मेरा सून चला के भार या तो जोलाबे मुझे बाग में या नहीं मरूं कटारी मार पांद के गठरी में पत्तर की और नहीं मरूं कुगे में जाए हत्या दूंगी गड़ महोवे में सब की कुली नरक में जाए क्या कही मर गया ताला सयद सहर बना रसका सरदार क्या कही मर गया धबल ओदै चंद जो मेरा हुआ नहीं पेभार छोटे मोटे की नहीं बेटी और कुछ नीच जात की नाए मैं बेटी हूँ रजपूतों की संका करूं काल की नाए या तो जूलूंगी बगिया में नहीं में मरूं कटारी माज नानी मचल गई महलों में कहना एक मानती नाए बहुत सा समझाया दिवला ने उसकी समझ में आया नाए जो कुछ हक है समझाने का वह सब दिया उसे समझाये बोली मचला जब ललकारी और सासों से कहा सुनाय अंस निकल गई गड महवे के यहां कोई रहा सूर मानाय अब मैं जाती हूँ सिरसे को देवर मलके के दरवार बड़ा भरोसा मुझे मलके का करवा दे मेरा तेभार बागे नो लखे की सेरों में चन्दन जूला दे गड़वार मुझे जुलावे सिरसे वाला और किसी के बस की नाय इतनी बात सुनी दिवला ने रानी गई सना का खाय जुरकी चाय गई चेहरे पर गुस्सा भरा बदन पर चाय बहुत तेरी मती मारी गई है नहीं जाना है वहाँ तू नहीं जाएगी वहाँ मैं जो समझती हूँ वह तूम नहीं समझती मैं क्या नहीं समझती बांदी पर नाम मता मेरे लिए क्या है आदे से बांदी जाओ उदल को पुला कर लाओ जो आगए मता हाँ तो भईये यह सुभाव मछला की सब बात सुनके बांदी उदल के महल में पहुची और उते उनका देखो जहां सिंगा सन था आला का बांदी जुकी सामने आए पांच कदम से करी कॉरने से आगे सीस नवाया जाए नजर घूम गई नर उदल की और बांदी को देखा जाए बोला उदल तव बांदी से बांदी सुन लो कान लगाई केसे आई तू बंगले में हमको जल्दी दो बतलाई हात जोड़ कर बांदी बोली ओ महराज बना फर्राई बादल फट गए रनवासों में बेडा कोन लगा बेपार जानी मचल गई महलों में जिसका नाम मचल देनार बहुत सा समझाया दिवला ने कहना एक मानती नाए तुझे बोलाया है माता ने जल्दी चलो बना फलाई इतनी बात सुनी बांदी ने उदल जल्द हुआ तैयार एक हाथ में ढाल उठाई दहने हाथ लई तलवार चल पड़ा उदल अब बंगले में सीधा रंग महल को जाई प्रणाम माता जी कहिए किस लिए याद किया उदल अपनी भावी को समझाओ इसकी मदी मारी गई है भावी क्या बात है किस लिए उदास हो लाला हमारी सभी सखियां तीजा कत्योहार मनाने नौलखा बाग जा रही है हमें भी जाना है अच्छा अच्छा तो सहेलिया नौलखा बाग जा रही है भला क्यों जूला जूलने अच्छा तो हमारी भावी भी जूला जूलने जाएंगी हाँ भावी अगर आपको जूला ही जूलना है तो यहां महल में ही चंदन की जूले लगवाए देते हैं जहां अपनी सहेलियों के साथ आप सांसे जूला जूल सकती है नहीँ, हमें जूला जूलने नौलखा बाग ही जाना है वो तो ठीक है भावी लेकिन लेकिन क्या भावी नौलखा बाग के आसपास दुस्मन घूमते रहते हैं वहाँ आपकी जान को खत्रा हो सकता है सो ठीक है वहाँ खत्रा हो सकता है और तुम्हें दुस्मनों से डर लगता है तो तुम चूडिया क्यों नहीं पहन लेते हैं भावी सार्दा भवानी की कसम अपनी तलवार से उसकी गरदन कलम कर दिये होते लेकिन आप हमारी भावी हैं इसलिए लाला हम तुमारे इतने काम आते रहते हैं तुम हमारा इतना काम नहीं कर सकते नौरखा बाग ले चलो अगर तुम नहीं लेके जाओगे तो मैं कटार मार कर अपनी जान दे दूँ इतनी बात सुनी मचला की उदल गया सना का खाई सुडकी ओड़ गई है चहरे की जर दी गई बदन पर चाई खिडली काप गई उदल की हिलने लगे बथी सोदात हिलने लगे बथी सोदात भावी होसी बिगड़ गए नरूदर के जबरानी ने कही ये बात भावी भावी को ललका हिलने बदलाई एसी बावी को मत बोलो मेरे जामे में नजिन समाई बावरी जर्वी क्यों नारायन क्यों जम चड़े हैं सिर्फर आए जुर्या पकड़ी क्यों होनी ने क्यों यम राज चड़े पर आए ताल गे राजित में क्यों गेगा तर पर रही मौत मन राज लेका चुक गया धर्म राज के कागज रहे राह के नाम जो पूभूपी है जूले की में भावी पीले उबलाए चंदन मगवाले महलों में यहां हिडो लेले गड़वाए जितनी तिरियां हैं महवे कीसी समहल में लो बोलो आए सारी तिरियां जो हैं संग में अपनी तीजों लेओ मनाए भारी राजा की बेटी हो तुमको जेवा देता नाए बाहर कदम धरो महलों से एसा तुम है मुनासिक नाए इतनी सुनकर मचला जल गई जैसे ओगल पड़ी तलवार नदी नर्वदा का जल गरजे और संग की गरजे है दार अब मैं जाती हूँ सिरिसे को देवर मलके के दरवार देवर मलके के दरवार बात तुमारी नहीं मानूनी चाहे लाथ धरो अवतार इतनी सुनकर उदल जल गया जियों बारूर आग लग जाए जर्दी ओड़ गई है चहरे की सुर की गई बदन पर छाए रोंदा मस का भोज डंडों का गुस्सा भरा बदन में चाहे बैठा हो गया है भावी तलवार उठाए तब ललकारा है मचला तो भावी तेरा बुरा हो जाए नाता लगाती है भावी का नहीं जम गट में देव पहुचाए कड़वा पानी है महवे का हमसे बोल सहा ना जाए मैं सीवानी को मत बोलो बोली गई कलेजा खाए करो तयारी अब चलने की भावी मेरी मचल दे नाल इंद्र छोड जाए इंद्रासन को और केलास छोड सिब जाए पर ना छोड़ू तेरे डोले को जो मेरा नाम मुझे चंदराए बागे नोलके की सेरों में अपना जूला डालो जाए इतनी बात सुनी उदल की मचला बहुत खुसी हो जाए पूल के रानी गद गद हो गई फूली यंग में नहीं समाए में को रवान तुमारे उपर पानी पीऊं बार के जाए यात्रा की तैयारियं की जाए देओ बुलावा सब नगरी में मेरी सक्यों को लाओ बुलाई इतनी सुनकर बांदी चल पड़ी और सक्यों पर पहुँची जाए गली गली में फिरे घूमती और सक्यों को रही सुनाए आज तिवार लगाती जो का जूलने जाए मचल देनार जो जो सहेली है मचला की कामिनी जल्दी करो सिंगार यह मन मान गई तिरियों के जब हिर दे में गई समाई कोई बार है कोई भीस की सब सक्या है जवान चड़ी जवानी जूमती जिनका नहीं बयान कोई कोई बार है कोई अठार है और कोई वीस बरस की जवान अलहड जवानी की मतवाली जिनका नहीं हो सके बयान दो चार बुडियां असी वरस की जिन पर उठा न बैठा जाए सज सज डोले सब तिरियों के रंग महल में पहुचे आए सज कर मचला एसी हो गई जैसे युगल पड़ी तलवार हीरा धीवर को बोलवा कर कहने लगी मचल देना घरो तैयारी अब चलने की डोला जल्द करो तैयार इतनी सुनकर हीरा धीवर डोला जल्दी लिया सजाए मचला बैठ गई डोले में जिसमें सोलह लगे कहार पीछे डोले हैं सक्यों के आगे चली मचल देना चल पड़ डोले अब महबे से और वह बड़े अगारी आए करी तैयारी नर्म उदल ने अपने लिए हत्यार लगाए हाथ जोड कर कह माता से में माता की लें उबलाए आग्या दे दो अब उदल को में भावी को लाओ जोलाए इतनी सुन कर दिबला बोली बेटा सुनो उदै चंदराए जारों तरफ बसे हैं दोस्मन अपना कोई समी पीनाए बेटा तुम जा रहे हो हमारे खानदान के इज़द अब तुम्हारे हाथ में है आपने स्चिंत रहे मातासरी बूदल के रहते हुए भावी मचला पर कोई आज नहीं आ सकती चोकस रहियो तुम मचला से मत कोई दुसमन पहुँचे आए नाम डूब जाएगा महबे का फिर मरजाद बंदे गीनाए लोट के ज्वाब दिया उदलने माता सुन लो कान लगाए बैठी रहियो तुम महलों में तुम को कौन पड़ी परवाए चार घड़ी और सबा पहर में दाखिल हुआ बाग में जाए बाग नो लके की सेरों में जब सब डोले पहुँचे जाए मचला उतर पड़ी डोले से गुरु अमरा का ध्यान लगाए जितनी सहेली थी मचलागी बाग के अंदर पहुँची जाए कोई कोई तोड रही फूलों को और कोई मन में रही मुसिकाए बहुत खुसी तिरियों को हो रही और आपस में रही इठलाए मुचा सटहना देख बाग में उसमें जूला दिया डलवाए सोने चान्दी की पटरी है जो जोटों में धरी जमाए घुम्मट बन गया सब तिरियों का जैसे घटा तोप हो जाए कोई जूले कोई जोटा दे कोई मचला को रही है जोलाए राग चती सो तिरिया गावें कानों भनक सुनी ना जाए बड़ी खुसी से रानी मचला की अपनी तीजे रही मनाए होनी हो करके रहे कोई बच्चता नाए जो मरजी भगवान की कोई पार ना पाए होनी होनी रहे है हो कर कोई होनी से बच्चता नाए जो कुछ मरजी नाराएन की बोबिन हुए टले है नाए अब मत कट गई नर गूदल की होनी बेठ मूड पर जाए बोला उदल रानी मचला से खूदल चला गया बेले को मचला रही अकेली छाए खुसी मना रही है सब तिरिया उँचे जूले रही उड़ाए परवा हवा चले सावन की सारी बनस पती लहराए जोका लग जाए जब पुरवा का चुनरी मचला की उड़ जाए गूंगट उड़ गया है मचला का चेहरा दमक दमक रह जाए गूंगट उड़ गया है मचला का चेहरा दमक दमक रह जाए एसी जलक पड़ी चेहरे की जैसे विजली को ना खाए वहाँ इलाका था पतरी का जहां पर भाग दिया लग वाई जौला सिंग पतरी का राजा पहुंच सिकार खेलने आए जमक मचल देखे चेहरे की लग गई जौला सिंग को आए ना कहीं विजली है अंबर मैं ना नंगी चमकी तलवार केसी जलक लगी कौंदे मैं निकली मेरे कलेजे पार भारी फेकर हुआ राजा को मैं कर रहा हूं सोज बिचार ना कहीं बादल दिखाई दे रहे ना कहीं काली घटाएं आखिर ये विजली चमकी कहां से इसका रहा से क्या है इतनी सुन कर घोड़ा बोला राजा राजन मैं बताऊं ये मचला के खुबसूरत चेहरे की चमक है मचला ये मचला काँ है रे घोड़े जानते नहीं राजन ये मचला एक सुन्दर औरत है कमसिन और हसीन वाह वाह बहुत खुब रे घोड़े हे राजा सावन का महिना है इसलिए मचला तीजों का त्योहर मनाने नौलखा बागाई है और उसके साथ में उसकी सभी सहेलिया हैं जो जूला जूल रही है अच्छा और सुनो राजन जब जब मचला मुस्कुराती है तब तब उसकी सुन्दर्ता क्यामत ढाती है और तभी आकास में ऐसा लगता है जैसे बिजली चमक रही हो मचला बहुत खुबसूरत है राजन धोड़े तेरी बाते सुनकर मचला को देखने को जी चाहता है जी खबरदार राजा ऐसी गलती मत करना वरना बहुत पस्ताएगा जानता नहीं वह आला की पत्नी है अब तक उसे देखना पाया ये कसूर मेरा है या तेरा पता नहीं लेकिन उसके हुसन को देखकर उस पे मर जाने को जी चाहता है रे अरे ओ राजा क्या तेरे राज्य की इस्तरियां मर गई है मत करना वरना युद्ध हो जाएगा खबरदार भोड़े जानता नहीं मैं देवी का भक्त हूँ मुझे युद्ध में कोई हरा नहीं सकता मेरी तरफ से देवी लड़ेगी देवी समझे ए गर्व की बाते मत करो आज तक किसी का गर्व रहा है जो तेरा रहेगा बंद केर अपनी जोवार हम जोआला सिंग है राजा जोआला सिंग जोआला सिंग है लगता है ये बंग लू गया काम से मेरा नाम जोआला सिंग है जोआला सिंग हाँ अब मत कट गई जोआला सिंग की होनी बैट मूड पर जाए बहुत सा समझाया घोडे ने राजा एक मानता ना आए चल पड़ा घोडा अव आगे को दाकिल हुया बाग में जाए जहां पर जूला था मचरा का घोडा डटा सामने आए जोडा डटा सामने आए जोडा सिंग माना नहीं घोडे की एक बात पहुच गया वो बाग में अपनी लगाने घात अब तुम हाल सुनो जौला का दाकिल हुआ बाग में आए जहां पर जूला था मचरा का दोस्मन डटा सामने आए नजर घूम गई रानी मचला की वह राजा को रही नहाग ए घूर सवार कौन है तू और कहां से आया है हम जौला सिंग है राजा जौला सिंग पथरी गड़ के राजा जौला सिंग राजा अरे तेरे जैसे राजा तो मेरे बलम के हाँ जमादार और चिलमदार है अहाँ में जौला सिंग प्रेवन के इन वह सकता हूं ai इन बातों को तुम ना बोलो तुझको सोभा देता ना है नाम हमारा ज्वाला सिंग है राजा पतरी गड़ का राए मैं नहीं डरता हूँ उदल से क्यों तू देहसत रही दिखाए जिस उदल पर धूंगर जे है उसकी कोई हकीकत ना है नाम सुना तेरा मुद्टत से अब सूरत है देखी आई छोड़ आसरा गड़ महबे का अब तुम चलो हमारे साथ खिदमत दारी करूं तुमारी हर दम खड़ा रहूं तैयार बैठी रही ओ तुम महलों में तुमको कौन पड़ी परवाई सो सो बांदी तेरी महलों में हर दम सेवा करें बनाए जो तुरानी है सब उपर तुझे पटरानी दें बनाए जो सुख तुझे को मिले पतरी में एंसा कहीं मिलेगा ना है इतनी सुनकर मचला जल गई गुस्सा भरा बदन में छाई येसी गरजी रागो मच्च की जैसे सेर थड़े राखाई राजा राजा को ललकारा पाजी तेरा बुरा हो जाए छुटिया पकड़ी के ओहो नीने सर पर मौत पुकारी आए सर पर मौत पुकारी आए मौलक में तिरियां तुझको मर गई जो मचला से इसके लगाई जब मोह देखेगा उदल का पीछे फिर देखेगा नाई जैसा राजा थूदी के है मेरे बलम के चिलम बरदार काल निकाल के मैं भुस भर दूँ जो मेरा नाम मचल दे नार इतनी सुन कर राजा बोला रानी सुन लो कान लगाई वोई रोज का यह जो बन है फिर ये रूप रहेगा नार नाम चोड़ दे अब आला का और पथरी का करो दरवाः ये सा वक्त नहीं मिलने का लाग धरो फिर जो ओतार इतनी सुन कर राणी मचला ने जो आला सींग से कही ये बात भीड ततैयों के छत्ते में राजा तुम ना डालो हाथ नांग बसे हैं गड़ सिर से में जिसका डसा बचे है नाय उदल उदल की गरजों में चलती पवन बंद हो जाए उदल उदल की गरजों में चलती पवन बंद हो जाए जो उदल पर तुम नाज करती हो ला कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं है हम पत्रीगड के राजा है राजा ज्वाला सिंग मेरा नाम है इतनी सुनकर राणी मचला से ज्वाला ने फिर कही ये बात सुर्की छाए गई चहरे पर गुस्सा भरा बदन में जाए मचला मचला तुम कारा दुगिया तुम पुरा हो जाए जान के तिरिया तुझे छोड़ू हूँ नहीं तो जम गट तूं पहुचाई जितनी स्पिरियां गड महोबे की सब को पत्री लूँ बोलवाई बांदी करके सब को छोड़ू दानाद अगर तुझे पत्री गड नहीं बुलाया तो मेरा नाम ज्वाला सिंग नहीं जो में भूरी से का लाल ओम रचाया ज्वाल सिंग ने जब कुस हुई सार दामाए हाथ जोड़ करती पर कमवा और जन्हों में मूटा जा जो मन साव पुरल हो मेरी दोहिरी भजाते हूं चणवाए मिला सिहासन जब दुरगे का मंदिर गरज गरज रह जाए दोली चंडी तब ललकादी और राजा से कहा सुना ऐसा कौंसा खाम आ गया राजन? जो काली अंधेरी रात में हमें पुकारने की जुरूरात की? हमें किसले जगाया राजन? ऐसी कौन सियाफात आ गई? जो तुम हमें आधी रात में पुकार रहे हो? इश्क में पागल हो रहा पत्री गड़ सरदार जब से दिल में बस गई सुगर मचल दे नार चड़ी जवानी कुछ ना सूजे मुझे इसक ने लिया दवाए नाम सुना था मेरे मचला का अब आँखों से देखा जाए बाग नो लके की सेरों में अपनी तीजों रही मनाए जैसी रानी वह मचला है ऐसी किसी देश में नाए मेरा दाब लगा मचला से उसने कही गरब की बात मुझे मगा दे मचला तूं मेरी लाजित तुम्हारे हाथ बड़ा भरोसा मुझे है तेरा अब तुम मेरी करो सहाए इन बातों को तुम ना बोलो राजा सुनलो कान लगाए क्या मुलकों में तिरिया मर गई मोहबे एस्क लगाया जाए बड़े लड़ाया मोहबे के हैं जिन घर ब्याही मचल देना तुम्हें इश्क लड़ाने के लिए क्या मचला ही मिली है राजन क्या तुम्हारे राजी के नारिया मर गई है राजन शायद तुम नहीं जानते वे तुझे गदहा बना के हल में चोथ डालेंगे चानते नहीं वे लोग सिद्गुरु अमरा के चेले हैं जिने जादु की दिवे शक्तियां प्राप्त है उनकी तलवार के वार से कोई बच्ता नहीं इतनी सुनकर राजा बोला मैं देवी की लें उबलाए हांत जोड कर करीको सामद और चरणों में लोटा जाए पहला बेटा हो मचला से वह तेरी दूंगा भेट चाए मुझे मिला देथू मचला से जिन्दा गुन बूलूंगा नाए इतनी सुनकर जौला सींग से चंडी बहुत खुसी हो जाए भूल के देवी गदगद हो गई और मंदिर में नहीं समाए गरगी देवी तब ललकारी और राजा से कहा सुनाए खीक है राजा तेरी इच्छा अवश्य पूरी होगी बैठे रही ओ तुम गत्ती पर तुम को कौन पड़ी परवाए तुझे मिला दूरानी मचला से उसका पलंग लेओं मंगवाए यह मन मान गई राजा के और हिरदे में गई समाए चल पड़ा राजा अब मंदिर से अपना जा दरबार लगाए सुनो हकीकत अब देवी की धिसने डाला जलम गजार चार बीर जो सब से भारी वो देवी ने लिये बुलाए लग लेवी ऑाजसे की. लग मलेडर मं बुलाए लग लगा वाजसे की बुलाए लगा लगा फिर राता से अजए लगे वो देवाजनार एदूतो जाओ रानी मचला को उसके पलंग समित उठाकर ले आओ जाओ जो आग्या माता जाओ राजा महलो में एश करो रंग महलो में मजा लूटो एश करो जल पड़े चारों गड़ पतिरी से मोह बेकाली अध्यान लगाई इनको छोड दिया रस्ते में अब मचला का सुनो बयान एक पहर बीता दो पहर बीते पहर तीसरा पहुचा आए पूदल आया जब बेले से उसने होकम दिया करवाई समय ढल गया सांज हो गई वक्त साम का पहुचा आए करी तैयारी अब चलने की में भावी कीलें बलाए इतनी बात सुनी मचला ने उसके दिल में गई समाई करी तैयारी अब चलने की और डोले में हुई सबार सज गए डोले सब सक्यों के आगे चली मचल दे नार सब से पीछे चला उदै चंद चारों तरफ देखता जाए चारों तरफ देखता जाए चार घड़ी के अब अरसे में दाखिल हुए महोबे जाए रानी ओतर पड़ी डोले से दाखिल हुई महल में जाए जहां पर सासो दिबला वैटी बहां पर मचला पहुँची जाए हाथ जोड कर दी पर कमा चर्णों में दी असीस नबाए देखे के सूरत रानी मचला की दिबला बहुत खुसी हो जाए कई रोज का अरसा हो गया जब दिन बीत गए दो चार विरत एक दसी का बरती थी आला मंडली की नार बक्त साम का जब आ पहुचा चली सपर ने मचल दे नार जितना जादू था मचला का सारा उसने धरा उतार चार वीर जो थे मचला पर सो डिबबे में दिये छुपार सपर कोर कर गंगा जल से फिर पूजा में बैटी जार इंदल सोप दिया सासू को जिसका नाम दिबल दे नार सवा पहर की पूजा करके मचला सोई पाउ पसार गाफल होकर मचला सो गई उसको रही ख़वर कुछ नाए सब दिन पहरा रहे उदल का उस दिन बंगले सोया जाए चारों बीर चले पत्री से वह महवे में पहुचे जाए आधी रात का जब अरसा हुआ दाखिल हुए महल में जाए जहां पर पलंग था रानी मचला का वहां पर चारों कहुचे जाए सोते देखा जब रानी को सब ने मिलकर कहा सुनाए जल्दी ले चलो अब पलके को क्यों रखी है देर लगाए जिन्दा नहीं छोड़े चारों को सब की लेगी कैद कराए यह मन मान गई चारों के और हिर दे में गई समाई एक एक पाए को पकड़ा और उपर को लिया उठाए लेकर पलंग चले मचला का पतरी घड में पहुचे आए जहां दरवार लगा राजा का उसमें धरा पलंग को जाए दो का पहरा था मचला पर दो मंदिर में पहुचे जाए हाथ जोड कर दी पर कमा और चंडी से कहा सुनाए पलंग ले आये हम अचला का और वह धरा बाग में जाए सुन वीरों की बातों को दे भी खुश हो जाए जोड़ा सिंग सोया जहां दे भी पहुंची जाए पलंग ले आये हम अचला का और वह धरा बाग में जाए इतनी बात सुनी वीरों की खुश हो गई सारदा माई चली भवानी अब मंदिर से और जोड़ा पर पहुंची जाए जहां पर सोवे था ज्वाला सिंग दाखिल हुई बाग में जाए मारी दो अच्पड जब छाती में और राजा से कहा सुनाए लेना हो तो ले मचला को फिर नहीं मिले मचल देनाए पलंग भरा है तेरे बाग में अब क्यों रखी है देर लगाए इतनी बात सुनी चंडी से राजा बहुत कुछी हो जाए पूल के राजा गदगद हो गया और आपे में नहीं समाए चल पड़ा राजा महल से अपने दाकिल हुआ बाग में जाए जहां पर पलंग धरा मचला का वहां पर राजा पहुचा जाए बेख के सूरत राणी मचला की लट्टू पूट पेट में जाए पटी पीपडी जब दिन निकला भक्त सुबह का पहुचा आए धंडी हवा लगी राणी को आँकें खोल खोल रह जाए सोते सोते से उठ वैठी धर उधर बोजे की जाए ओस बिगड़ गयरानी मचला के मन में गई सना का खाए ओस बिगड़ गयरानी मचला के मन में गई सना का खाए नीचे का दम नीचे रह गया मचला सोच सोच रह जाए मैं तो सोई थी महलों में यहाँ पर कैसे पहुंचिया जगह बिरानी भूम डरानी अपना कोई समी पी ना दिल की बंद गई है रानी भी आंसू गिरे धरन पर जाए जवाला सिंग को देखके मचला गई घबराए बोली फिर ललकार के और ये कहा सुनाए खबरदार जवाला सिंग्ग मुझे छूने की कोशिश मत करना वरना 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 क्या मुझे मारेगी मुझे काटेगी क्या कर लेगी मेरा मा कसम तुझ जैसी यसीना से मार खाने को जी चाहता है रे जो की मेरा नाम जवाला सिंग्ग है जवाला सिंग्ग पत्री गड़ का राजा जवाला सिंग्ग अगर एक साग तक मेरे पती और मेरे देवर मेरा पता नहीं लगा पाए तो जो तेरी मर्जी में आए सो करना और याद रख एक साल तब तू मेरा भाई बन के रहेगा ठीक है मुझे तेरी सर्थ मंजूर है एक बरस तक में तेरा भाई बन कर रहूँगा उसके बाद जवाला सिंग्ग नाम है मेरा पत्री गड़ का राजा जवाला सिंग्ग मैं अपने कान के कुंडल उतार कर यहां रखती हूँ अगर तू ने इसके पार आने की हिम्मत की तो तू जलके भस्म हो जाएगा भस्म हो जाएगा एक बरस तक मैं तेरा भाई बन कर रहूँगा उसके बाद ज्वाला सिंग नाम है मेरा पत्री गड़ का राजा ज्वाला सिंग क्या ज्वाला सिंग एक बरस तक मचला का भाई बन के रहा या जूट बोला क्या राजा ज्वाला सिंग मचला को अपनी राणी बना पाया या राणी मचला ने उसे धोखा दिया क्या ज्वाला सिंग ने अपना पहला बेटा देवी मा को भेट चड़ाया या भूल गया क्या आला और उदल राणी मचला का पता एक साल में लगा पाये या नहीं यह सब देखने और सुनने के लिए इंतजार कीजिए नटराज वीडियो सिड़ी के मध्यम से मचला हरन का भाग दो नमस्कार पतो만 वास क्या तमया तमस्कार अशी कंपाया पतो अपतो नुँए अजय को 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 अजय क देवियों और सज्जनों आप के लिए प्रस्तुत करते हैं स्री सूर्दास जी महराज के संगीत में रामायड प्रवचन जी हाँ वही सूर्दास जी महराज जो वर्षों पहले आडियो कैसेट के माध्यम से स्री राम जी के चरित्र का बखान कुछ इस तरह से किया करते थे कि आप मंत्र मुग्धो सुनते रह जाते थे है ना प्रवसिर राम का एक नेम रहा प्रवसिर राम अपने लीला काल में जहां भी कहीं गए आये उठी बैठे अरे यहां तक एक बार प्रवसिर राम सुसुराल गए सुसुराल साथ में किनको ले गए क्लाश फैलों को रिस्पेक्ट फैलों को नहीं चौपाई पर हो किनको ले गए हारा से चाली मूनी ब्रंद सहाया हारा से चाली मूनी बीगे बीदी है नगर नियराया बीगे बीदी है पूनी मूनी ब्रंद समेथ क्रिपाला देखन चले धनों से मख शाला देखन चले धनों से मख अच्छा जब बन के लिए प्रुराम गए तो साथ में कौन है पूनी रघुनाथ चले बन आगे मूनी बरा ब्रंद बिपुल संग लागे जहां भी कहीं देखो लासत्य मन्जू मूनी मंडली मूनी शमू हू महाँ बैठ प्रभु इत्याज काज प्रमान मिलती है इसलिए राम के लिए लिखा गया है ब्रद से भी चरागावाह ब्रद से भी चरागावाह आज बच्चों को हम लोगों के बड़ी उमर वालों के पास बैठ नहीं सकते हैं आज के बच्चे कहते हैं चलो अपने मजार्टी में चलें एक लड़के की बारात जा रही थी उसके साथियों ने कहा अगर तुम बारात में उड़्धे बुड्धे ना ले चलो तो हम सब तुम्हारी बारात चलेंगे दूरा ने कहा भाई आओ तो ठीक है लेकिन मैं अपने बबबा को तुम्हीं ठोनेगा बबबा को जरूर ले चलोगा बोले ले चलो बबबा को लेकिन कहीं अलग रखे देना सब लड़के लड़के बारात में पहुँच गए बबा को एक कोठी में अलग टिका दिया लड़की बाले ने देखा कहा है एक भी सायना नहीं है सब लड़के लड़के आ गए है तो लड़की बाले ने एक चिठ्थी लिखी क्या उसमें चिठ्ठी में लिखा कि पहले हमारे गाओं की नदी को दूर से भरो तब बाद में भाव रहें पड़ेंगे जब चिठ्ठी जनुआ से आई अब किसी की कोई बात समझ में नाए बोली भाई लाओड चलो नदी को दूर से कैसे भरा जागा लाओड चलो दूला गया बबबा के पास कहा बबबा चलो लाओड के चलें अब साधी नहीं होगी बबबा ने पूछा क्यों कहा उन्होंने ये चिठ्ठी लिखी है इसमें लिखा कि पहले हमारे गाओं की नदी को दूर से भरो तब बाद में भावरें पड़ेंगी बबा ने कहा तुम पीछे लिख दो कि पहले तुम नदी को पानी से खाली तो करो तब तूम दूर से भरें जब ये लिखी किठ्ठी पहुंकी तो समझ गए कि कोई सयाना जरूर है इसलिए बच्चो कहीं कभी भी अपने शैनों का तिरसकार नहीं करना चाहिए शिर राम से सीखो राम अपने लिला काल में जहां भी कहें गए रिश्मुनियों के शाथ गए लेकिन आज भाईयो बेहनों वही सूरदास जी वही बरही और वही कमपनी आपके लिए पेश कर रही है सूरदास जी के रामायन प्रवचन की वीडियो सीडिया तो धर्म प्रेमियों आए आप और हम शिर सूरदास जी महराज को घर बैठे देखें और उनकी मीठी वानी से शिर राम की पावन कता का नित्य आनंद लें